इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर, बैल आइकन ज़रूर पेस करें, हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मित्रों, दिखवजय, देश की आवाज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, आज मैं हूँ देश के महान संत और गव, गंगा के करपा कांक्षी, महान रिशी, जो पिछले 40 वर्ष्णों से गाय के सम्मान की रक्षा के लिए सतत प्रतनशील हैं, बहुत करांतिकारी हैं, कुपालमणी जी, आपका हमारे डिखवजय देश की आवाज में बहुत-बहुत अभिनदन हैं, बहुत-बहुत स्वागत हैं, महाराश जी, आपके बारे में मैंने बहुत सुना हैं, बहुती साभागे का दिन हैं कि आज आप से बात करने का अफसर हमें पृप्त हो रहा है आप यह बताईए कि ऐसी क्या प्रेड़ना हुई कि आप इस लक्ष को तेश के सामने आपने इस लक्ष को रखा जागरती पैदा किया आपने जो भारतिय संस्कृति में रचा, पचा, पला, बढ़ा होगा और वो गाय के लेकाम न करे ऐसा संभव ही नहीं क्योंकि भारतिय संस्कृति बेद से लेकर के और हन्वान चालिसा तक गव से हमारा परिचे कराती है हम गुरकुल पद्धति से पड़े हैं और हमने बेद में गा भारत की पैचान पूरे संसार में गाय की वज़ा से है और रिशियों ने हमको गोत्र दिया है और गोत्र शब्द का अर्थ होता है गाय अत्रा का अर्थ होता है रक्षा याने हमको सबसे पहला जो मंत्र रिशियों के माध्यम से मिला है वो गव रक्षा का मिला है इसलिए पहारत में हम पैदा हुए हैं, वो भी उत्राखंड की पावन धरा में पैदा हुए हैं, वो भी गंगा के तट पर पैदा हुए और हमारा सहज रूप से, स्वाभाविक रूप से, गाय के गाय से संबंध न हो, प्रेम न हो, ऐसा कैसे हो सकते हैं हम और हमने हमने वे सोचा जब हमारी चेतना, फोक्ति अपने और गौव कथाों को निरमान किया, लेकिन हम ने जैसे चार सो घायों के लिए गोव सालाओं के तो आप ने कितनी गौवछाों क निर्मान करा आद हैं, पहले हमने हैशा है। हना ये सों जदुनिति चैने में लोगों ने 400 गाय और बाहर ला दी, तो अब हमारे पास तो 400 गायों के लिए जगा है ने, वो जो 400 और बाहर आ गई वो कहां रहेंगे, तो इसका मतलब हमने सोचा कि इन लोगों ने तो यह समझ लिया कि यह गाय का ठेकेदार है, तो इससे तो बात बनेगी नहीं, तो उसके फिर हमने को साला है, खोलने बंद कर दी, और फिर उसके बाद हम इसके पीछे हमारा जो मूल उत्तरकासी जनपद है, और उत्तरकासी जनपद में चिन्याली सौर जो ब्लॉक है, प्रखंड है, उसकी एक पट्टी है, गमरी पट्टी है और उसमें एक छोटा सा गाउं है, उस गाउं में हम लोग गव सेवा करते हैं, और वहीं हमारी मूल गव साला है, तो वहाँ पर जाकर के हमने छे मैने तक यग्य किया, और उस यग्य में 108 ब्राह्मन रहे, और उन ब्राह्मनों ने उस यग्य में भगवती जगदंबा गवमाता से ये पूछा, कि आखिर आप कौन हैं? गवतत्यों को जानने के लिए वह यग्यवा और च्छे मेने के बाद ये पता लगा कि पशवो नगावर गाए पशू नहीं है, तो हम न है का पुरा देश तो इसको पशू मान रहा है, जी। और बेद कहे रहा है कि गाय पसु नहीं है पस वो नगावा है तो इसका मतलब है यही हमारे लिए पूज्य है और यही भारत वर्स की इस्ट है तो ऐसा समझ करके हमने गोसाला हैं खोली लेकिन उससे काम नहीं चला तो हम फिर से एक वर्स के लिए उहीं चोपरदार में गए और मौन रह करके गायों को चराते हुए एक वर्स तक उन गायों से यही पूचा कि माता जी गोसाला बनाने से तो कुछ नहीं हो रहा है लोग तो हमें ठेकदार समझ करके गायों को छोड़ रहे हैं पहले कम छोड़ते थे आप ज्यादा छोड़ रहे हैं और जितनी भी गा परतीती बिन परतीती होई नहीं परीती मतलब जब तक हम किसी को जानते नहीं हैं तब तक उसके प्रती बिश्वास नहीं होता है और जब तक बिश्वास नहीं होता है तब तक प्रेम नहीं होता है तो इसका मतलब है किसी भी विशय को उठाते समय हमें को उसको जानना तो ये देश गाय को भूल चुका है इसलिए गाय को जन्वाना होगा गाय को लोग जाने इस देशे को लेकर के फिर धेनुमानस की रचना होना ये जो गरंथ यहाँ पर आपके सामने है और इसके आदार पर पूरे देश के अंदर 2008 से 1980 से लेकर के और 2008 तक हमने राम कथा लेकिन जब धेनुमानस की रचना गवमाता की प्रेना से हुई तो 2008 से गवकथा का संकनात पूरे देश के अंदर हुआ और ये जनाम दोलन के रूप में पूरे देश के अंदर फैला अब ने सुना आपके साथ 10 लाग लोग जुड़े हुएं देशवर में नहीं लोग तो जब हमने तीन तीन बार यहां के आपको अस्षर होगा कि बिना संसाधनों के हमने इस देश के 29 राज्यों की राजधानियों में भी रेलिया की है डिली के राम निला मैदान में तीन ती लोग हैं जो गवमाता के प्रति जाग्रुक हैं इस समय प्रतमान में अभी महराद जी जो देश की बड़ी राजधानिया हैं वहां पे गाय को रखने में प्रतिबंध तो जो लोग चाहते भी हैं कि हम गाय रखें वो भी असामरत हैं तो इसलिए हैं कि हमारा भारत भारत नहीं है अंग्रेजों की गुलामी अभी तक चल लही है अन्यता जिस देश के बेद पुरान धर्म सास्तर कहते हों कि गोश्टम आसाद्य तिश्टंतम भवनस समी पता मतलब आपको घर बनाने की अनुमती तब मिलेगी जब आपके घर में गाय होगी जिस देश का बैदिक हस्तान तरन हुआ है हम आजाद नहीं हुए है आज भी इस देश का जो दिन है और रात को बारा वज़े खुलता है और भारती संस्किति में रात को बारा वज़े दिन नहीं खुलता है सूर्योदय के साथ दिन खुलता है तो जिस दिन इस देश का दिन सूर्योदय के साथ उस दिन हर घर में गाय रखना अनिवार्य हो जाएगा पहले भारत को भारत बनाना पड़े पिर भी तमाम विशम परिस्तितियों के बाबजूत देश में कुछ संत महात्मा गाउं के रक्षन के लिए कारे कर रहे हैं क्या आप बता सकते हैं ऐसी कौन सी कौशाला हैं देश मे जो बहुत बड़े स स्थर पर काम कर रही हैं जिसे पथमेरा है राजास्तान में स्वामी दष हर ननद जी महाराज हैं 2 लाख गए हैं उनके पास अपने स्वामी राजिंद्र दास जी हैं उनके पास यहां गढ़खोर है, राजास्तान हो sudah हर भार्याना का बौर हैं उनके उनके पास भी लाखों गाए हैं, और इधर कृष्णानम जी हैं पंजाब में, उनके पास भी हजारों गवे हैं, बहुत सारे साध्मात्मा हैं जो इस कारे में लगे हुएं ये स्वयम की प्रिढना से करने है या आपने इनको उत प्रेरित की हैं? नहीं, उनकी स्वयम की प्रेणा है, वो तो साधू है, बड़े-बड़े संत है, जो असली साधू होगा, बहुत बड़ा पुर्णे चाहिए राजा बनने के लिए, लेकिन संपूर्ण जगत का पुर्णे इकठा हो जाए, तब यक्ति महाराज बनता है, तो यह जो लोग जैस इन महात्माओं के पापुर्णे हैं, इसलिए उगव सेवा कर रहे हैं, तो जो सच्चे साधू होंगे, वो गाय के लिए काम करेंगे ही, इसमें कोई दोराय नहीं है, अचाहिए एक ब्यवारिक बात बताईए, कि इस महानकारिकों करते हुए, आपको किस तरह की तकलिफ है दिकतनों का सामना करना पड़ा, जब कल्यूग सुरूआ तो उसके हाथ पर डंडा था, और उसने उस डंडे से गाय को मारा है, तो अब इतने से आप अंदाजा लगा देते हैं, कितनी, लेकिन हमको भरोसा है, क्योंकि गाय वालों के पीछे स्रिक्रिष्न होता है, और स्रि क्रिष्न खड़े हैं, तो फिर हमको गाय के काम करने में कोई दिकत नहीं है, जय श्री रादे, जय अना, गोमाता की मा, अच्छा, आप बहुत जोड से जयकारा लगाते हैं, मा का ये, और बड़े स्वर में होता है, लगा ही एक बादे, मा, बिल्कुल आपकी नाभी से नि अने परती है, ये जगत है, यी जगत में बाधा ये, तो आती है, कॡ़ते हैं, पूरा करते हैं, हमने तो गौँ के लिए चुनाओ भी लड़ा, सांसद का, संसदे चुनाओन ये. आपका जो विजन हैं के लिए, गाय की महिमा, गाय का संमान और गाय की रक्षा के लिए जो 25 अनुचेत में है कि भारत में रहने वाले हर व्यक्ति की आस्था का सम्मान और सुरक्षा देना भारत सरकार का करतब्या है आपको मालूम होगा कि जम्मु कस्मीर में जहां पर मुहमत साब के बाल रखे गए हैं और उसके लिए 700 कलोर रुपे करक्षा आता है एक साल का दूसरी बात हमारे देश के खेतों में रासा नहीं खाद क्यों हमारे देश के खेतों में गोबर की खाद का ही उपयोग होना चाहिए वो गोबर किसानों से खरीदा जाना चाहिए जैसे 36 कर सरकार ने 4 रुपे किलो गोबर खरीदना सुरू कर दिया तो भारत सरकार इस काम को कर दे, कोई भी गाया आपको सड़क में नहीं मिलेगी, तो प्रते किसान को कम से कम 10 रुपए एक किलो गोबर का मुल्य मिल जाएगा, तो कैसे आर्थिक सम्रिद्ध साली हमारा भारत वर्ष हो जाएगा, हमारा भारत दुनिया में आर्थिक सुसंप अन्देश तब था जब इस देश के अंदर गोबर की कीमत थी, आज गोबर को समझते हैं हमारे यां तो गोबर की इतनी कीमत है कि हमने उसको प्रतम देवता के रूप में सुईकार किया है, क्योंकि हमारे यां गोबर से ही गणेश बनता है, और इस देश के दस वर्ष तक बच्चों को गाय का दूद ही पिलाया जाए, क्योंकि जो बच्चा गाय का दूद पिएगा और राम और कृष्ण बनेगा, फिर समस्या ही नहीं रहेगी कि इस देश की संस्किति को नहीं मानते हैं, यह नहीं कहते हैं, धर्मांतरन हो रहा है, यह सब क्यों हो रहा है, क्यो मंत्राले अलग से खुला जाएं हर गाव में पांच यूवतिया और उबक यूवक रूप में न्यूक्त किये जाएं शरकारी क्रमचारियों के रूप में उनको ऐसी बेतन मिले और प्रटे गाव में यंत्र लगाये जाएं मसीने लगाइज है एक तरफ से गोबर डाला जाए, दूसरी तरफ से उसकी खाद निकल रही है, तीसरी तरफ से गोबर गैस निकल रहा है, गोबर गैस से इस देश के चूले जलने चाहिए, गोबर गैस से इस देश की मोटर गाड़ियां चलनी चाहिए, अरे गोबर गैस से चंद्रयान जो आप यानिकों की रिपोर्ट है तो इस प्रकार से गोबर का उप्योग हो हमारी रिशियों ने गो में बसते आज चला रहे हैं अर्थ हमने तो पहली कहा जब कोरोना शुरू हुआ हमने का भैं पंच गभ्य हमारे पास है किसी दूसरी तरफ जाने की जरूरत नहीं है लेकिन इनको पंच गभ्य माने क्या क्या पंच गभ्य मतलब गाय की पांच चीजें गाय का गोबर हो गया गाय का गोमुत्र हो गया गाय का दूद हो गया गाय का दई हो गया गाय का गी हो गया यह पंच गभ्या प्रासनात पंच गभ्य स्याद अगर आप पंच गभ्य का सेवन करेंगे तो संपून ब्यादियों से आपको समाधान मिलेगा आज कल तो लोग कैंसर पे इसका प्रियोग कर रहे हैं कैंसर ठीक हो चुका है यह रिपोर्ट है यह तो डॉक्टर हर्स बर्दहन जी जो हमारे स्वास्ते मंत्रियों उन्होंने संसद में बयान दिया कि कैंसर बिमारी को द कि मेरा कैंसर पंचगवेश से ठीक हो है जी बड़ी उपलबती है अच्छा लोग बुढ़ापे में गाय को सडक के किनारे या तक्सकरों के हाथ में लगने के लिए छोड़ देता है इसका मुख्य कारण यही है कि वो सोचते हैं कि अभी बजन हो गई हम पे बार हो गई उन हो ही नहीं सकते हैं क्योंकि उसका गोवमुत्र काम का है उसका गोवर काम का है दूद देना बंद करेगी गोवर गोवमुत्र देना बंद धोड़ी करेगी तो यह सरकार का काम था लेकिन सरकार तो डढ़ती है अमरेजियों से डढ़ती है दबलू यच्चों से डढ़ती है कि अगर हम गाय का करेंगे तो सब लोग स्विकारने करेंगे और फिर हमको नेता बनना है भारत का नेता नहीं रहे ना तो यह भी तो बाते हैं यह आपके हिसाब से गाय मरते दम तक उपियोगी है बहुत उपियोगी है और भारत की जो आर्थिक सक्ति है वह गाय अगर आप दिश्ट कोन से देखेंगे तो गाय भारत का जब भारत वर्स सोने की नगरी द्वारिका थी तो गव की वज़ा से आज भी जैसे लोग कहते हैं कि दस लाग पंद्र लाग तुमारे खाते में डाल देंगे जिस दिन गव माता को इस देश में सम्मान मिल गया और गोबर का उपियोग हो गया उस दिन खाते में 15 लाग डालने की जरुरत नहीं है हर व्यक्ति का घर सोने का ऐगा यह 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 ये यतारत तो आप तेश की जनता को किया कहना चाहते हैं कि आओ और सबसे पहले गायistent को जानो क्योंकि तुम लोग समझ रहे हो कि गाये-पसु नहीं यह ध पूरे देश को सोने की चिडियाने, सोने का पहाड बना देगी, अर्थ भी इसके पास है, ये भी हम कहना चाहते हैं, कामना की पूर्ति करने वाली ये काम धेनु है, और अंतिम समय में अगर इसकी पूछ पकड़ ली, तो भारत वर्ष की जो संस्किती, अध्यात्म की संस्कि धन्यवाद, दोस्तों, ये हैं गोपाल मनी जी महराज, जिन्होंने बहुत ही खुफसूरत पुस्तक, धेनु मानस, रामचरित मानस के तर्ज पर धेनु मानस बनाई है, और इसमें बहुत ही सुन्दर चौपाईयां हैं, जो सब के सब वेद निश्दों से प्रेरित हैं, औ और रामचरित मानस की जो गीत शैली है, गाने की, उसमें ये बड़े ही आनंद से आप इसका पठन कर सकते हैं, और एक-एक चौपाई ऐसी है, कि आप पढ़ेंगे तो आपको आत्मिक शांती का आभास होगा, सबसे बड़ी बात ये हैं कि जो इन्होंने अपने पूरे वक हम को ये करना है, अब गाउं की ओर चलें, तो बगर गाय के कोई गाउं नहीं है, बात मिटी की नहीं गोबर की होनी चाहिए, मैं सरकार की बात कर रहे हैं, हमारे यह जब प्लॉट हरिदा जाता है, तो किस प्लॉट पे आप मकान बनाएंगे, उसकी मिटी ले जाए जाती ह किसी पंडित के पास, किसी जानकार के पास, कि आप बताओ कि यहां पे मकान बनाना ठीक है, तो क्या सूंगता है वो, उस मिटी में क्या सूंगता है, यह सूंगता है कि इस मिटी में गोबर की गंद है कि नहीं है, अगर गोबर की गंद उस मिटी में है, तो महा मकान बनाना तो सिद्धा सा मतलब है। जब यहां देश में देश में भी गुदर की गंद चाहिए। और आप गोबर को हटा करके और मिटी के खिलोने बनाने चाहते हैं तो कैसे आप सपलोंगे इसलिए इस देश के अंदर गनेज से लेकर के और जितने भी आप खिलोने बनाओ गोबर के ही बने तो भारत वर्स के अमेरिका और चीन तो दस किलोमेटर दूर से प्रणाम करेगा कारत को कितना और की लुजश्वी आपकी और वानी हैं और कितने क seventh के विचार है लुजओ ऐसे जं जांद के जंता के समर्थन से के संभव होते हैं तो आग चलें अपने गाउंगी ओर जहां गोवर की ही हैं हो जहां गामूत्र की महीमा हो जहाँ गंगा की साफ सफाई का भाव हमारे अंदर हो जहां हिमालय की रक्षा का भाव हमारे अंदर हो तो ऐसे है ये गौव गंगा के करपा कांख्षी श्री गोपाल मनीजी महराज आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर एक और नए शक्षियत के साथ तब तक के लिए कैमरामेन सुनील गौतम के साथ मदू शिवास तब का नमस्कार महाराज जी प्रणाम इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर पेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए